रादे रादे दोस्तों रादा कृष्ण के आने वाले एपिसोड में आप सब देखेंगे स्याम स्री कृष्ण से कहता है पृता स्री मुझे आप से विशेश चर्चा करनी है तभी स्याम कहता है मकर संक्रांती के उपलवच में जो अतिति द्वारिका में है वो सभी आप से भेट करना चाहते हैं किन्तु एक समस्या है पिता जी उनकी संख्या बहुत चाता है आपको उनसे भेट करने में कठिनाईया होगी फिर स्री कृष्ण कहते हैं कहो क्या बात है स्याम फिर स्रीकिष्ण कहते हैं ये भी कोई समस्या हुई स्याम चिंतित होने किसमें कोई बात नहीं है और कहते हैं जाके उन सबी अतितियों को बोल दीजिए कि मैं उनसे सब लोग से भेट करने आऊंगा और कहते हैं द्वारिका में आया हुआ हर एक ब्यक्ति और अदिथी किसे के भी इच्छा अब उड़ नहीं होगे फिर स्याम कहता है अवस्य पिता स्री मैं उन सब के पार जा के अभी मैं आपका संदेश दे देता हूँ फिर इसके बाद आप सब लोग देखेंगे स्री कृष्ण राधा के समझ जाते हैं और कहते हैं क्या विचार कर रही हो राधे फिर राधा कहती है देखो कृष्ण उन सागरों को और मुप्त किनारों को हमारा संबन्थ ऐसा ही है ना क्रिश्ण लहरे सागर से चाहे कितना भी दूर हो जाए उना आपस्वा सागर से ही मिलती है क्योंकि सागर को लहरों की प्रतिच्छा रहती है लहर का किनारों से दूर जाना ये नियती है अगर तुम्हारा मुझे से दूर जाना ये नियती है तू मेरा भी इस किनारों के भाती प्रतिच्छा करना ये नियती है ताकि हमारा मिलान खुना हो वो सके बिधी के विचित्र अनगुती नहीं मुझे ये आभास कराया है कहती है राधा वो वर्दान को फूर करने का समय आ चुका है जो मैंने देवी सरस्वति से मांगा था और देवी सरस्वति ने हुझे जो वर्दान दिया था की राधा अगर तुम स्रीकिष्ण के मृत्ति नहीं देखना चाहती तो तुम्हारे मृत्ति स्रीकिष्ण से पहले होगी